नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Vedant Learning Point पे। आज आप सभी के लिए भाषा भारती कक्षा छः से जो एटग्रेड_अभ्यास_पुस्तिका है उसमें से पाठ7 हम_बीमार_ही_क्यों_हों करवाने वाली हूँ। यदि आप चैनल पर नए हों तो सबसे पहले वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसको करने के लिए भाषा भारती से पाठ7 हम_बीमार_ही_क्यों_हों पढ़ लीजिएगा, उसके बाद इसे करने बैठिएगा। पिछले सारे पाठ करवा दिए हैं, प्लेलिस्ट में वीडियो हैं, वहां से आप देख लीजिए, समझ लीजिए। चैनल पर नए हों तो सबसे पहले वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, स्वस्थ रहने के लिए क्या जरूरी है? तो सभी जानते हैं स्वस्थ रहने के लिए क्या है, संतुलित भोजन होना चाहिए, यहाँ लिख देना है। प्रश्न दो रहेगा, भोजन के चार हिस्सों में निम्नलिखित खाद्य पदार्थ नहीं आता। तो चार हिस्सों में क्या नहीं आता? घी नहीं आता, तो यहाँ पर घी लिख देना है। अति लघु प्रश्न रहेंगे, जलचर शब्द से आप क्या समझते हैं? जो जंतु जल के बिना नहीं रह सकते वे जलचर कहलाते हैं, जैसे मछली। अगला प्रश्न रहेगा चार, क्रोधी स्वभाव किस तत्व की अधिकता का परिचायक है? क्रोधी स्वभाव अग्नि तत्व की अधिकता का परिचायक है। अगला प्रश्न है पांच, पाठ में आकाश तत्व प्राप्ति का मुख्य साधन किसे बताया गया है? पाठ में आकाश तत्व प्राप्ति का मुख्य साधन उपवास को बताया गया है। अगला प्रश्न है छह, शरीर के बनने में किन तत्वों का समावेश है? शरीर के बनने में आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी, इन पांच तत्वों का समावेश है। लघुत्तरीय प्रश्न रहेंगे। प्रश्न सात रहेगा, दिए गए बिंदुओं पर तीन तीन वाक्य लिखना है। संतुलित आहार, संतुलित आहार से हमारा शरीर स्वस्थ रहता है, हमारा शारीरिक मानसिक विकास होता है। संतुलित आहार से हमारे मस्तिष्क की शक्ति बढ़ती है। इसके बाद लिखना है व्यायाम के बारे में। शरीर चुस्त और दुरुस्त रहता है, बीमारियां नहीं होती हैं, मनुष्य अधिक समय तक रोगमुक्त रहता है। अगला प्रश्न है आठवां, हम आहार में क्या लें जिससे हम स्वस्थ रहें? गेहूं, दाल, चावल, घी, तेल, दूध, फल एवं हरी साग सब्जियां आहार में लेने से हम स्वस्थ रहेंगे। अगला प्रश्न है नौ, सूर्य के बिना जल की कल्पना नहीं की जा सकती, क्यों? क्योंकि सूर्य केवल प्रकाश और ताप ही नहीं देता बल्कि बुद्धि और लंबी उम्र भी प्रदान करता है। अगला प्रश्न है दस, आप वायु तत्व को प्रदूषित होने से कैसे बचाएंगे? कोई तीन उपाय बताइए। वृक्ष लगाएंगे, खुले में शौच नहीं जाएंगे, हर जगह कचरा नहीं फेंकेंगे।
अगला प्रश्न है प्रश्न ग्यारह, प्राचीन युग में मनुष्य के स्वस्थ रहने के क्या कारण थे? प्राचीन युग में मनुष्य पांच तत्वों को स्वच्छ, शुद्ध एवं निर्मल बनाए रखने के लिए अथक प्रयास करता था, इसीलिए स्वस्थ रहता था। अगला प्रश्न है, पांच तत्वों में से कौन सा तत्व आपको अच्छा लगा, उसे बढ़ाने के लिए आप क्या प्रयास करेंगे, अपने शब्दों में लिखिए। जल तत्व पांच तत्वों में सबसे अच्छा लगा, इसे बढ़ाने के लिए अधिक से अधिक जल ग्रहण करेंगे तथा रसदार फलों और सब्जियों का उपयोग बढ़ा देंगे। जल प्रदूषण के कोई पांच कारण बताइए। पहला कारण है कारखानों के अपशिष्ट पदार्थ जल में मिलना। दूसरा है लोगों के द्वारा कूड़ा कचरा नदियों आदि में फेंकना। तीसरा है मल मूत्र को सीवर के माध्यम से नालों में पहुंचाया जाना और उन नालों को नदियों में जोड़ देने से। अगला है मृत जीव जंतुओं को जल में फेंक देने से। और अंतिम है नहाने धोने का गंदा पानी एवं घरों से निकली हुई गंदगी का जल में मिलने से। इसी के साथ ही ये पाठ पूरा होता है। मिलते हैं अगले पाठ में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। अपना नाम जरूर लिखिएगा। आप सभी का दिन शुभ हो।